दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजे भी वीडिफुल चैनल को और बेल आइकन को भी पैस कर दीजे आपके पास जब भी मैं वीडियो को यह अप्लोड करूंगी सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुच जाएगी तो आज की जो रेमेडी है वह हम बनाने वाले हैं देशी घी के साथ और यह जो है आपके स्किन को बहुत गहराई से नारिश करेगा मौशिराइज करेगा अगर स्किन पर जरा भी शाइन नहीं है उसको यह ठी कर देगा ड्राइनस को मतलब आपके स्किन पर इतनी सादा शाइ को इवन पिग्मेंटेशन तक को रिमूव कर देगा बाट यह रेगुलर आपको यूज करना पड़ेगा लोंग टाइम के लिए एक दिन या दो दिन रेमेडी यूज करें और फिर कमेंट करके बोलें कि ऐसा तो कुछ नहीं हुआ बट आपको यह रोज यूज करना है आपको दिखना शुरू हो जाएगा हर किसी की स्कीन टॉन टाइप अलग होता है किसी को जल्दी से इसका रिजट मेले और किसी को थोड़ा टाइम लग सकता है तो आप रेगुलर यूज कीजिएगा कैसे यूज करना है चलिए देख लेटेम आपको शुटराइब इसे कर एपाने जितना आप न೎ए लिया उतना ही आपको इसमें पानी एड करना है पानी दोनों को मिक्स कर लीजए पानी गी फोड़ना अल्टैमिंबcoleद आपको इसको इस तरह से बीट करना है और इसको मिल जाएगा यह देखे की क्रीम बन गई है यह बहुत ही अच्छी नाइट क्रीम है आपके डाक्टर कल को भी दूर कर देगी आपके चहरे पर कितनी भी डालने से उसको खतम करेगी और स्कीन आपकी नगलो करेगी शाइन तो यह देखिए क्रीम बन रहा मागे लाफ से बीट कर देखेगी क्योंकि नगले अपको म eternally शाइन करती है झैलोग अब यह आपको आपको अपने फेस को खजा करना तो आपको आपके चाहारे है पहले पने श्याच आपको पर श्याची सरे और करना है पर आपको पलाई कर इसको लगाइए को सोने से पहले और उसके बाद 10 मिनट तक आपको ऐसे करना है मसाज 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 मूस आप सभी जानते होंगे करते होंगे फेश की मसाज तो आपको बता ह llam गा तो दस मिनट तक अच्छी तरह से मसाज कीजिए उसके बाद जो स्टैप आपको फॉलो करना है वह भी देख लेते हैं तो आपको लेना है कोई भी कॉटन का कपड़ा और थोड़ा सा आपको लेना है गरम पानी गिलास में बाल में किसी भी चीज में ले सकते हो इस तरह से कप करताश कर सको तो इस कपड़े को आप अपनी फेस पर इस तरह से रख लोगे मतलब आपको स्टीम लेना है मसाज करने के बाद जब आप इस तरह से यह कपड़ा रखोगे तो यह थोड़ी देर बाद जब ठंडा हो जाएगा फिर इसको हटा दोगे और इसी कपड़े से अगर वाश करने की जरुवत होती है तो आप नोर्मल पानी से वाश करोगे आपको गरम पानी यूज नहीं करना क्योंकि घी था तो आपको लगे गा बहुता अदस्टीकी और यह वह इस तिकी बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि हमने गरम पानी से स्टीम ली है और उसी अपरे से जो हम फेस को क्लीन करेंगे तो काफी हद तक यह साफ हो जाएगा इस तरह आपके फेस बिल्कुल क्लीन हो जाएगा आपको कोई भी दूसरी चीज के बाद लगाने की जरुवत नहीं पड़ेगी और मोस्टिटाइज होने के बाद इसकिन कितनी ज़्याद गलो कर पहले बाद इसकिन में इतना ज़्याद चेंज होगा आप पहले जब पहले दिन यह पिक्चर लेश जाती है और ताम-टब में रिमुव होना शुरू हो जाएंगे तो है ना कितने काम की चीज जिसको हम रोज खाते है और हमें इसके फाइदे पता है कि हमारी सिध के लिए इसके कितने सारे पायदे हैं लेकिन लगाने के पायदे आपको नहीं पता थे ना बहुत अधा बेनिफिशल है प्लीज यूज़ करके देखेंगा तो मैं मिलूंगी नेक्स वीडियो में ततक लिप आए थैक्स पर वाची वीडियो कर अच्छी लगी है लाइक शेयर सब्सक्